सो हेलो साथियों, तो ये हमारी Weekly Current Affairs की क्लास है। जुलाई का आखिरी वीक, यानी कि इसमें हम 22 जुलाई से लेकर 28 जुलाई तक के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे कवर करने वाले हैं। और इस बार का जो ये हमारा वीकली वाला वीडियो है ये पिछले वाले वीडियो से थोड़ा सा डिफरेंट रहने वाला है, क्योंकि अभी तक मैं आपको क्या करता हूँ, थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको डिटेल में पसंद नहीं होता। वो चाहते हैं भैया रिविजन वाला वीडियो है, डिटेल में हम Daily Current Affairs की क्लास देख ही लेते हैं, तो इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाया जाए। तो वही मैंने इस बार कोशिश की है, थोड़ा सा समय लिया कि क्या किया जाए। तो इसमें आपको दो चीज़ें देखने को मिलेगी। एक तो इसमें आपका लाइव टेस्ट होगा, मतलब प्रश्न आपके सामने आएगा, 5 से 10 सेकंड का वक्त उसके बाद मैं आपको दूंगा कि आप उसका आंसर बताओ, और 10 सेकंड के बाद मैं आंसर बता दूंगा। तो एक तो आपका लाइव टेस्ट हो गया। तो इसमें आपको कॉपी और पेन जरूर लेकर के बैठना है, ताकि आप खुद से सेल्फ एनालिसिस कर पाओ कि हाँ आपने जो आंसर बताया वो सही है या गलत है। उसके बाद जितने भी क्वेश्चन हो जाएंगे, पूरा वीडियो होने के बाद आप देखना कि इतने में से आपके इतने क्वेश्चन राइट गए और इतने रॉन्ग गए। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका स्कोर क्या रहा। बाकी आंसर बताने के बाद अगर उस क्वेश्चन से संबंधित कोई इंपॉर्टेंट बात होगी तो मैं आपको पॉइंट्स के फॉर्म में बताऊंगा, डिटेल में नहीं बताऊंगा, पॉइंट्स में बता दूंगा कि भाई ये काम की बात है, ये ध्यान रख लो, ये ध्यान रख लो, ये ध्यान रख लो। कोई स्टैटिक बात होगी तो वो भी मैं आपको बता दूंगा और हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाएंगे। यही हमारा पैटर्न रहने वाला है। तो इस बार बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा धमाल मचा देंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये सीरीज़, ये पैटर्न अच्छा लगेगा। चलिए पहले वीडियो खत्म करते हैं, उसके बाद आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये प्रोसेस आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगता है, आपको फ़ायदा मिलता है तो आगे भी इसे हम कंटिन्यू रखेंगे। और इतना ही नहीं, एक और प्रॉमिस मैं आपसे कर दूं, अगर ये प्रोसेस आपको अच्छा लगता है तो ये तो वीकली वाला सेशन हो गया, बीच बीच में आ, मैं आपके टॉप 200 क्वेश्चन, टॉप 100 क्वेश्चन, अभी तक जनवरी से लेके अभी तक जो भी क्वेश्चन बनेंगे मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा, ताकि आप अपना टेस्ट लगाते रहो। चलो फिर बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पीडीएफ भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, टेलीग्राम पे मिल जाएगी आपको पीडीएफ, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलो स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न, ये रहा आपके सामने। तो प्रश्न पूछ रहा है कि गांधी मंडेला पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया। ऑप्शन आपके सामने है, 5 से 10 सेकंड आपको मिलते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा रिगोबर्टा मेंचू तुमको। और इनके बारे में आप ध्यान रखना, ये, ये जो रिगोबर्टा मेंचू तुम है ये कहाँ से हैं, ये ग्वाटेमाला देश से हैं और इन्हीं को 2020 के लिए गांधी मंडेला पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इसमें पूछ रहे हैं कि R twenty one matrix M malaria vaccine का टीकाकरण शुरू करने वाला पहला अफ्रीकी देश कौन सा बन गया है। ये ऑप्शन आपके सामने रहे। तो आंसर होगा कोटे डी आइवर। और कौन सा वैक्सीन है ये याद रखना, R twenty one matrix M है ये, डब्ल्यू एच ओ ने मंजूरी दे दी है।
और इसका निर्माण किसने किया है? अगर बात करें इसका निर्माण किया है, बनाया किसने है? Serum institute of India Pune ने ऑक्सफोर्ड के साथ मिलकर के इसको बनाया है। और अभी इसको यूज करने वाला, इसका टीकाकरण शुरू करने वाला पहला अफ्रीकी देश ये कोटे डी आइवर बन गया है। इसके स्टैटिक हम देखेंगे तो ये रहा मैप में कोटे डी आइवर। याद रखना इसी का पुराना नाम आइवरी कोस्ट होता है। आइवरी कोस्ट नाम का एक देश आप सुनोगे वो इसी का पुराना नाम है। कैपिटल इसकी योमोसोक्रो है और करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन सीएफए फ्रैंक। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि 35 यूरोपीय देशों, देशी नहीं, देशों के लिए वीजा मुक्त नीति को किसने लॉन्च किया है? बताइए उत्तर क्या होगा? तो आंसर होगा बेलारूस। मतलब बेलारूस ने 35 यूरोपीय देशों को कह दिया कि भैया वीजा मुक्त हम आपको एंट्री देंगे, और कितने दिनों के लिए याद रखना पूरे साल भर में, नब्बे दिनों के लिए आओ यहाँ पे रहो मस्ती से, ऐसा बेलारूस ने कह दिया। बेलारूस के स्टैटिक जरूर देखेंगे क्योंकि कंट्री इन न्यूज है। ये रहा मैप में बेलारूस, कैपिटल मिन्स्क होती है, करेंसी है बेलारूसियन रूबल, प्रेसिडेंट है अलेक्जेंडर लुकाशेंको। अब ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राजीव गांधी सिविल्स अभ्यस्तम योजना को शुरू किया है? बताइए आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तेलंगाना। तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन है? रेवंत रेड्डी है, याद रखना। क्या है ये योजना, बिल्कुल शॉर्ट में मैं आपको बताऊं, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो और अगर आप प्री एग्जाम पास कर लेते हो तो आपको फिर एक लाख रुपए की वित्तीय सहायता, फाइनेंशियल हेल्प दी जाएगी। अगला देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि भारत की पहली ट्रांसजेंडर या ट्रांस वुमेन सब इंस्पेक्टर कौन बन गई हैं? तो उत्तर क्या होगा बताइए? तो आंसर होगा मानवी मधु कश्यप। और पूछे ये किस राज्य से बिलोंग करती हैं, तो ये बिहार से हैं, बिहार के भागलपुर के रहने वाली हैं। और याद रखना भारत की पहली ट्रांसजेंडर या ट्रांस वुमेन सब इंस्पेक्टर ये बन गई हैं, तो इनका नाम इंपॉर्टेंट रहेगा। और अब ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। तो प्रश्न पूछ रहा है द प्रिजनर ऑफ भोपाल नाम की बुक को किसने लिखा है? बताइए भैया किसने लिखा है? तो आंसर होगा टिम वॉकर ने लिखा है। तो भोपाल गैस ट्रेजेडी के ऊपर ये बुक लिखी गई है। बुक का नाम याद रखना द प्रिजनर ऑफ भोपाल है। किसने लिखा है? टिम वॉकर ने लिखा है। देखो भोपाल गैस ट्रेजेडी से दो तीन पॉइंट मैं आपको बताऊं जो आपको याद होने चाहिए, क्योंकि ये प्रश्न तो एग्जाम में आ चुका है कई बार। कब हुई थी पहले तो ये याद रखो, दो और तीन दिसंबर की रात्रि को हुई थी। साल कौन सा था? 1984 का ईयर था। कौन सी गैस लीक हुई थी ये प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, मिथाइल आइसोसाइनेट। और इसी की याद में हम एक दिवस भी मनाते हैं, दो दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस। चलो फिर ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। तो प्रश्न पूछ रहा है किसके अध्ययन में ऐसा प्रकाशित किया गया कि जो पृथ्वी है ना वो सूर्य के चारों ओर नहीं बल्कि बेरी सेंटर के चारों ओर चक्कर लगाती है। किसने कहा बताओ? बड़ा सिंपल प्रश्न है।
तो आंसर हो जाएगा नासा। तो प्रश्न तो समझ में आ गया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर नहीं लगाती, बेरी सेंटर के चारों ओर चक्कर लगाती है, लेकिन प्रश्न तो यही माइंड में उठ रहा है कि भैया ये बेरी सेंटर क्या है? तो ऐसे समझो, ये बेरी सेंटर ऑर्बिटिंग बॉडी सिस्टम का सेंटर ऑफ मास होता है। जैसे ये सन हो गया, ये आपकी अर्थ हो गई, तो ये जिस पॉइंट के चारों ओर अपना संतुलन बनाते हैं, मान लो यहाँ पे, तो ये इसका बेरी सेंटर कहलाएगा। और ये बेरी सेंटर हमेशा बड़ी बॉडी के पास में होगा, उसके नजदीक में होगा। बात समझ में आ गई। नासा की बात है तो इसके स्टैटिक जरूर देखेंगे। नासा मतलब national aeronautics and space administration, स्थापना होती है 1958 में। याद रखना डीआरडीओ की स्थापना भी इसी वर्ष हुई थी। हेडक्वार्टर इसका वॉशिंगटन डीसी में है। चलो आप मुझे बताओ वॉशिंगटन डीसी ये अभी किसकी अध्यक्षता संभाल रहा है? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हम लोगों ने पढ़ा है कि इसकी समिट, इसका शिखर सम्मेलन ये यहाँ पे होगा। और इसके एडमिनिस्ट्रेटर प्रशासक कौन है? बिल नेल्सन है, याद रखना। अब ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। क्या पूछ रहा है प्रश्न कि मलेशिया में अपने राष्ट्र पशु की संख्या 150 रहने पर इसे विलुप्ति के कगार पर घोषित कर दिया है। ठीक है, मलेशिया का राष्ट्र पशु क्या है? यही हमारा प्रश्न है कि मलेशिया का राष्ट्र पशु नेशनल एनिमल क्या है, बताओ क्या है भैया? तो आंसर हो जाएगा टाइगर, बाघ। तो इतना सा आपको याद रखना है। मलेशिया के स्टैटिक जरूर देखेंगे। ये रहा मैप में, कहा ये रहा मैप में मलेशिया। कैपिटल कुआलालंपुर होती है, करेंसी है मलेशियन रिंगित। प्रधानमंत्री अनवर इब्राहिम अभी नए बने थे। प्रश्न में पूछ रहे हैं कि एक ही दिन में 11 लाख पेड़ लगाने का विश्व रिकॉर्ड अभी किसने बनाया है? तो मध्य प्रदेश में बनाया है, वैसे तो आपको पता होगा। और मध्य प्रदेश में भी कहाँ पे, तो आंसर होगा इंदौर में। इतना सा याद रख लेना, इंदौर इसका आंसर हो जाएगा। और अब ये रहा अगला प्रश्न आपके कहाँ गया, अगला प्रश्न आपके सामने। तो प्रश्न पूछ रहा है कि अंतरराष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले एशियाई पुरुष टेनिस खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो आंसर बता दोगे, इसमें क्या समय दूं मैं आपको, क्योंकि आपको पता है यही आंसर होगा उपयुक्त दोनों, लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। तो पहले तो इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट मार्क करना, ये एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है। और इसमें एक बात जरूर याद रखना कि अमेरिका में स्थित international tennis hall of fame में शामिल होने वाले ये पहले तो भारतीय बन गए हैं, पहले भारतीय व्यक्ति बन गए हैं, ये आप बोल सकते हो। लेकिन बाद में मैं क्या बोल रहा हूं, पहले एशियाई पुरुष टेनिस प्लेयर बन गए हैं। मैं यहाँ पे पुरुष का इस्तेमाल जरूर कर रहा हूं क्योंकि पहले व्यक्ति नहीं बोल रहा हूं, क्योंकि एशिया में पहली महिला इसमें शामिल हो चुकी है, वो महिला चाइना से थी। तो आप इन्हें भले ही पहले एशियाई बोल दो, लेकिन पुरुष आपको लगाना पड़ेगा, क्योंकि पहले एशियाई व्यक्ति नहीं बने हैं, ये पुरुष बने हैं, पुरुषों में पहले बने। ये थोड़ा सा बात ध्यान रखने वाली है, छोटी सी बात है लेकिन ध्यान जरूर रखना, ठीक है। अब ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने।
हाँ, अब ये भी अच्छा प्रश्न है, इसका उत्तर देना। क्या है प्रश्न? भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के मुख्य कोच कौन बन गए हैं? ये रहे ऑप्शन, बताओ आंसर क्या होगा। तो आंसर हो जाएगा मनोलो मार्केज। और याद रखना ये किस देश के हैं, तो ये स्पेन के हैं। तो प्रश्न में पूछ रहे हैं कि किस राज्य सरकार ने अभी श्रमिक बसेरा योजना को शुरू किया है, बताइए उत्तर क्या होगा। तो उत्तर होगा इसका गुजरात। अब क्या है ये योजना, ये योजना क्या कहती है? तो इसमें गुजरात में निर्माण श्रमिक हो गए या दूसरे मजदूर हो गए, उनको अस्थायी आवास सुविधा यहाँ पे दी जाएगी और इन इन शहरों में ये शुरू किया गया है। मतलब इसमें जो मजदूर होंगे वो रहेंगे, लेकिन उनको एक दिन का पाँच रुपए का शुल्क देना होगा। ये इस योजना में है, ध्यान रखना, गुजरात ने शुरू किया। अगला प्रश्न देखें तो ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। अगला प्रश्न पूछ रहा है पी आर श्रीजेश ने अभी संन्यास की घोषणा कर दी है, उनका संबंध किस खेल से है? बताइए आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा हॉकी। तो भारतीय पुरुष हॉकी टीम के गोलकीपर हैं ये पी आर श्रीजेश और अभी इन्होंने इंटरनेशनल हॉकी से संन्यास की घोषणा कर दी है। अभी पेरिस ओलंपिक ये इनका आखिरी मैच होगा। बाकी देखो हॉकी से संबंधित कुछ स्टैटिक मैं आपको बता दूं तो एक तो याद रखना हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है, दिलीप टिर्की है। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की बात कर लें, स्थापना होती है 1924 में, हेडक्वार्टर लुजैन स्विट्जरलैंड हो गया और हेड हैं मोहम्मद तैयब इकराम। और हाँ, एक और पॉइंट मैं आपको बता दूं, ये बिल्कुल नया पॉइंट है कि 2025 में जो F I H hockey men's junior world cup होंगे वो होस्ट कर रहा है भारत, भारत होस्ट कर रहा है। ये पॉइंट ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखें तो ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि Hungarian formula one grand prix का खिताब अभी किसने जीत लिया है। अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट मार्क करना। क्यों है अच्छा प्रश्न मैं आपको बताऊंगा, पहले उत्तर दो। तो उत्तर हो जाएगा ऑस्कर पियास्त्री। देखो हर क्वेश्चन में मैं आपको लगभग पाँच सेकंड तो मैं आपको दे रहा हूँ, पाँच से सात सेकंड का आपको वक्त दे रहा हूँ, इससे ज़्यादा वक्त देने की मेरे ख्याल से ज़रूरत नहीं है। अगर आंसर आता होगा तो आ जाएगा, नहीं आना होगा तो फिर दस मिनट में भी नहीं आएगा, ठीक है। बाकी इस तरह की हमारी पहली क्लास है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना कि अगर और भी ज़्यादा वक्त चाहिए कि, अ, क्वेश्चन को रीड करने के बाद थोड़ा समय और दीजिए, तो अगले वाले वीडियो से मैं आपको थोड़ा और वक्त दे दूंगा, दस सेकंड कर दूंगा इस टाइम को, और तो क्या चाहूँगा, और तो क्या कर सकता हूँ, अभी मैं इतना ही समय आपको दे रहा हूँ। तो इसका उत्तर हो गया Hungarian formula one grand prix को जीत लिया ऑस्कर पियास्त्री इनका नाम है। इनसे दो पॉइंट आप ध्यान रख लो बस। देखो इस साल की ये तेरहवें नंबर की रेस थी Hungarian grand prix, Oscar Piastri ने जीता। ये किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं, मैकलेरन, और ये किस देश से हैं, तो ये ऑस्ट्रेलिया से संबंधित हैं। ये प्रश्न मैंने इंपॉर्टेंट क्यों बोला था, क्योंकि इन्होंने अपने जीवन की कोई पहली फार्मूला वन रेस को जीता है, इसीलिए।
पहली बार इनका नाम हमने पढ़ा है, तो पूछा जा सकता है। चलो फिर आपसे भी अगला प्रश्न पूछते हैं। ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। तो क्या पूछ रहा है प्रश्न कि एलन मस्क ने स्पेस एक्स का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहां पे शिफ्ट करने की घोषणा की है? बताओ भैया कहां पे की है? तो आंसर हो जाएगा टेक्सास में। अभी तक स्पेस एक्स का हेडक्वार्टर कहां पर है? कैलिफोर्निया में है। ये कैलिफोर्निया हो गया, टेक्सास हो गया, या जितने भी नाम लिखे हैं ये सब अमेरिका के ही हैं। ठीक है, तो कैलिफोर्निया से शिफ्ट करेंगे ये टेक्सास में। इसी तरह से जो ट्विटर है, जिसका अभी इन्होंने नया नाम क्या रख दिया, एक्स रख दिया है, इसका अभी मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को में है और इसका मुख्यालय भी ये शिफ्ट करेंगे सैन फ्रांसिस्को से, सैन फ्रांसिस्को से ऑस्टिन में। और ऐसा क्यों कर रहे हैं ये? तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे अभी नए कानून लाए गए जो कि आ, सही नहीं है परिवार और कंपनी के लिए, इसलिए हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं अपने मुख्यालयों को। ठीक है, अब हम भी ट्रांसफ़र होते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। तो प्रश्न में पूछ रहे किस भारतीय टेनिस प्लेयर ने 2024 स्विस ओपन गस्टार्ड पुरुष युगल का खिताब जीत लिया है? तो बताइए किसने जीता? तो आंसर होगा युकी भांबरी ने। तो युकी भांबरी ने किसके साथ मिलकर के, फ्रांस के अल्बानो ओलिवेटी के साथ मिलकर के 2024 स्विस ओपन गस्टार्ड में पुरुष युगल यानी कि मेंस डबल का ये खिताब जीत लिया है। ये ध्यान में रखना, ये जो Swiss open Gstaad tennis tournament है किस कोर्ट पे खेला जाता है? क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। तो ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं। ये रहा आपका अगला प्रश्न। क्या है प्रश्न कि पद्मश्री से सम्मानित कमला पुजारी का निधन हो गया, उनका संबंध किससे है आपको बताना है, वो क्या थी? तो आंसर होगा उनका संबंध कृषि से है, एग्रीकल्चर से है। पद्मश्री पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था कब? 2019 में। वे किस राज्य से बिलोंग करती थी? उड़ीसा से वो बिलोंग करती थी। तो कृषि के क्षेत्र में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए उनको पद्मश्री मिला था और ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देने में उनकी अहम भूमिका थी, इसलिए उनको ये सम्मान मिला था। तो सिंपल सा नाम याद रखना। ये रहा आपका अगला प्रश्न। तो अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट मार्क कर लो पहले तो इसे। क्या है प्रश्न कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पहले ओलंपिक ई स्पोर्ट्स खेलों के लिए मेजबान देश के रूप में किसे चुना है? तो बताओ भैया किसे चुना है, कहां पे होंगे? तो इसका उत्तर हो जाएगा सऊदी अरब में। तो क्या क्या पॉइंट ध्यान रखने, देखो पहली बार ये होने वाला है। क्या ओलंपिक ई स्पोर्ट्स गेम्स, ये याद रखना। और कब होंगे? 2025 में होंगे। और कहां पे होंगे? सऊदी अरब में होंगे। ये पॉइंट ध्यान रख लो। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्टैटिक देखते हैं। स्थापना होती है 23 जून 1894 में, इसीलिए तो ओलंपिक डे आप इंटरनेशनल ओलंपिक डे 23 जून को मनाते हो। हेडक्वार्टर लुजेन स्विट्जरलैंड में है और अध्यक्ष कौन है? थॉमस बक।
दो पॉइंट और बताऊंगा, ध्यान से सुनना। पिछले साल इसकी जो 141 नंबर की जो बैठक हुई थी वो भारत में हुई थी। भारत में भी कहाँ पे? मुंबई में हुई थी। इस बार 142 नंबर की जो इसकी बैठक है वो कहाँ पे हुई है? याद रखना, पेरिस फ्रांस में हुई है। इतना सा आप ध्यान में रख लो। और सऊदी अरब से भी एक पॉइंट मैं आपको बता दूं, याद आ रहा है कि जो फीफा मेंस वर्ल्ड कप 2034 में होंगे वो यहीं पे होंगे। और अब एक होमवर्क प्रश्न आपके लिए छोड़ रहा हूं, 2034 में ही एक और गेम्स को होस्ट कर रहा है सऊदी अरब। कौन से वो गेम्स हैं, कौन से वो खेल हैं, ये उत्तर आपको देना है। देखते हैं किस किस को पता है। थोड़ा सा टिपिकल प्रश्न हो सकता है, मैं आपको कई बार बता चुका हूं। अब देखते हैं ये प्रश्न कौन कौन दे पाते हैं। मैं आपके लिए लेकर के आता हूं अगला प्रश्न। ये रहा अगला प्रश्न आपके लिए। और प्रश्न बताऊं उससे पहले इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारियां मैं आपको दूंगा इस एक ही प्रश्न में। क्या है प्रश्न? सियाचिन ग्लेशियर में ऑपरेशनल रूप से तैनात होने वाली आर्मी एयर डिफेंस कोर की पहली महिला अधिकारी कौन बन गई है? पहले तो आप उत्तर दो। तो आंसर हो जाएगा सुप्रीता सीटी इनका नाम है। अब फैक्ट्स ध्यान से सुनते आना, पॉइंट टू पॉइंट जोड़ते जाना। पहले तो याद रख लें ये कहाँ से बिलोंग करती हैं, कर्नाटक के मैसूर की ये रहने वाली है कैप्टन सुप्रीता सीटी, जो अभी सियाचिन में ऑपरेशनली रूप से तैनात होने वाली भारतीय सेना की दूसरी महिला अधिकारी बन गई हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं कि वायुसेना कोर की ये पहली महिला अधिकारी बन गई हैं। शब्दों को ध्यान से सुनना। अगर भारतीय सेना में बात कर रहा हूं तो इस पद पर आने वाली ये दूसरी महिला है, लेकिन अगर मैं एयर डिफेंस फोर्स की बात कर रहा हूं तो फिर इस पद पर आने वाली ये पहली महिला है, क्योंकि भारतीय सेना के अंदर थल सेना आ गई, वायुसेना आ गई और जल सेना आ गई, नौसेना मतलब। तो इस तरह से भारतीय सेना में तो अगर बात करते हैं तो ये दूसरी महिला हो गई इस पद पर आने वाली, और अगर एयरफोर्स की हम बात करते हैं, एयरफोर्स की, तो फिर ये पहली महिला है। बात समझ में आ रही है ना? अब आप पूछोगे कि अच्छा भारतीय सेना की ये दूसरी महिला है तो फिर पहली कौन थी? तो पहले का नाम भी लिख लो। पहले का नाम था सुप्रीता, कैप्टन सुप्रीता उनका नाम था। सियाचिन ग्लेशियर याद रखना, इससे एक दो पॉइंट बता दूं कि यह हिमालय में पूर्वी काराकोरम पर्वतमाला में स्थित दुनिया का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है। अब जैसे अगला प्रश्न पूछ रहा है कि भारत का पहला चिकित्सा संस्थागत संग्रहालय ये कहां पे स्थापित होगा? तो पहले तो आप उत्तर दो, क्या होगा उत्तर? तो उत्तर होगा इसका चंडीगढ़ में। तो चंडीगढ़ में ये भारत का पहला मेडिकल इंस्टीट्यूशनल म्यूजियम ये स्थापित होगा। चंडीगढ़ में भी कहाँ पे? चंडीगढ़ में एक मेडिकल कॉलेज है, इसका नाम है P G I M E R, वहां पे। तो बस इसमें इतना ही ध्यान रखने का है, तो इतना ही ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे अब। ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। क्या पूछ रहा है प्रश्न कि स्वीडिश टेनिस ओपन 2024 का पुरुष एकल मेन सिंगल का टाइटल किसने जीत लिया है? बताइए भैया, किसने जीत लिया है?
तो इसका उत्तर होगा नूनो बोर्गेस ने जीत लिया है। नूनो बोर्गेस ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये पुर्तगाल के टेनिस प्लेयर हैं और इन्होंने जिनको हराया है वो नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। राफेल नडाल को यहाँ पे इन्होंने हरा दिया, वो उपविजेता रहे। राफेल नडाल वो स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं, याद रखना, जिन्हें किंग ऑफ क्ले कोर्ट भी कहा जाता है। तो याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, ये रहा। तो इसमें पूछ रहे हैं कि राष्ट्रीय प्रसारण दिवस, नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे, ये आपने कब मनाया? बताइए भैया कब मनाया? तो इसका उत्तर हो जाएगा 23 जुलाई को हमने मनाया नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे। यहाँ पे हमें डिटेल में नहीं जाएंगे कि 23 जुलाई को ही क्यों मनाते हैं, ये हम Daily Current Affairs वाली क्लास में पढ़ चुके हैं। लेकिन ब्रॉडकास्टिंग से संबंधित एक दिवस मैं आपको जरूर बताऊंगा। चलो बता नहीं रहा हूं, ये तो मैं बता चुका हूं, अभी मैं आपसे पूछ लेता हूं, होमवर्क प्रश्न हो गया आपका। ये क्या है प्रश्न कि पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे ये हम कब मनाते हैं? हिंदी में बोलोगे तो लोक सेवा प्रसारण दिवस। अब बताओ, हम अगला प्रश्न देखते हैं। ये रहा प्रश्न। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि फेडरल बैंक के एमडीसीईओ के रूप में भी किसे नियुक्त किया गया है? बताइए किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा कृष्ण वेंकट सुब्रमण्यम को। और यहां पे इन्होंने किनका स्थान लिया? श्याम श्रीनिवासन का इन्होंने स्थान लिया है। फेडरल बैंक के पहले स्टैटिक देख लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको अलुवा कोच्चि केरल में। और एमडीसीईओ हमने देखा, अब ये श्याम श्रीनिवासन पुराने हो गए, अब नए बन गए हैं कृष्ण वेंकट सुब्रमण्यम। टैगलाइन होती है your perfect banking partner. Option भी देख लें एक बार, संजीव नौटियाल तो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडीसीईओ बने थे, और Govind Singh Utkarsh small finance bank के एमडीसीईओ बने थे, और नवीन चंद्र झा ये भी एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडीसीईओ बने थे। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं किसे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा ओलंपिक ऑर्डर से सम्मानित किया जाएगा? बताइए भैया किसे किया जाएगा? बड़ा सिंपल प्रश्न है। तो उत्तर हो जाएगा अभिनव बिंद्रा को। याद रखना पहले तो ये अभिनव बिंद्रा, इनका संबंध किससे है? शूटिंग से है। और ये ओलंपिक में व्यक्तिगत कैटेगरी यानी कि इंडिविजुअल कैटेगरी में भारत के लिए गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय बने थे। कब? 2008 में जो बीजिंग ओलंपिक हुआ था वहां पे ये गोल्ड लेकर के आए थे भारत के लिए पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में। और वैसे आप जानते हो भारत के लिए ओलंपिक में दूसरा गोल्ड कौन लेकर के आए हैं? नीरज चोपड़ा लेकर के आए हैं, वो अलग बात है। तो नीरज चोपड़ा को याद, सॉरी अभिनव बिंद्रा को याद रखना, कौन सा सम्मान? ओलंपिक ऑर्डर सम्मान मिलेगा। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी हाल ही में जारी बजट 2024-25 में मुद्रा ऋण की सीमा को बढ़ाकर कितना कर दिया है? बताओ भैया कितना कर दिया है?
तो आंसर होगा 20 लाख रुपए कर दिया है। अभी आपको याद है 23 July 2024 को हमारी जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण जी, इन्होंने बजट जारी किया। सातवीं बार इन्होंने ये बजट जारी किया है। और बात करें यहाँ पे मुद्रा लोन की जो लिमिट है उसे 10 लाख रुपए से, जो मैक्सिमम अभी तक 10 लाख रुपए था, उसे बढ़ा के 20 लाख रुपए कर दिया है। देखो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना आपको बता दूं, इसे मोदी जी ने लॉन्च किया था कब? 8 अप्रैल 2015 को लॉन्च किया था। इसमें लघु और सूक्ष्म उद्यमों को लोन दिया जाता है, ये ध्यान में रखना। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि एस्टोनिया देश के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बताओ भैया कौन बने हैं? तो आंसर होगा क्रिस्टीन मिशेल, ये एस्टोनिया के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। किनके स्थान पे आए? काजा कैलास के स्थान पे ये आए हैं, क्योंकि काजा कैलास ये अभी यूरोपीय संघ के विदेश नीति प्रमुख बन गए हैं और इसीलिए इन्होंने यहाँ के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया था। एस्टोनिया को हम मैप में देखते हैं, ये रहा मैप में एस्टोनिया। कैपिटल इसकी तालिन होती है, करेंसी यूरो है। प्रधानमंत्री क्रिस्टीन याद रखना मिशेल हो गए। तो फिर अगले प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि ओटीटी प्लेटफॉर्म हेलो को लॉन्च करने वाला दूसरा राज्य भी कौन सा बन गया है? बताओ भैया कौन सा बन गया है? तो इसका उत्तर होगा मेघालय बन गया है। ओटीटी मतलब ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म, जिस तरह से नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजन प्राइम, डिज्नी हॉटस्टार, ये सारे क्या है? ओटीटी प्लेटफॉर्म ही तो हैं। और आपको याद होगा कि भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला ओटीटी प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा बना था? वो केरल बना था। और उसके ओटीटी प्लेटफॉर्म का नाम भी याद रखना, सी स्पेस उसका नाम था। वो पहला राज्य था और अब दूसरा बन गया ऐसा करने वाले मेघालय। और इसके ओटीटी प्लेटफॉर्म का नाम क्या है? मे, आ, हेलो, हेलो मेघालय इसका नाम है। मेघालय की स्टैटिक देखें तो ये रहा मैप में मेघालय, और शिलोंग इसकी कैपिटल होती है। मुख्यमंत्री कौन है? कॉनराड संगमा है। और गवर्नर कौन है इसके? फागू चौहान है। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल यहीं पे मनाया जाता है। वांगला फेस्टिवल यहाँ पे होता है, जिसे हंड्रेड ड्रम फेस्टिवल भी कहते हैं। गारो, खासी, जयंतिया ये यहाँ की ट्राइब्स भी हैं और पहाड़ियाँ भी हैं, ध्यान रखना। हम अगला प्रश्न देखते हैं। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि दो, दो हज़ार छब्बीस तक भारत का पहला made in India H one twenty five helicopter कौन लॉन्च करेगा, कौन बना करके देगा? तो आंसर होगा, बताओ आंसर कौन होगा?
तो आंसर एयरबस है इसका। और ये एयरबस याद रखना फ्रांस की एक कंपनी है और इन्होंने कहा कि ये टाटा के साथ मिलकर के आ, ये भारत का पहला made in India H one twenty five helicopter बनाएंगे, 2026 तक ये बना लेंगे। भारत में कहाँ पे बनाएंगे अभी ये फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन ये दोनों मिलकर के बनाएंगे। वैसे मैं आपको याद दिला दूं, कुछ समय पहले ही आपने पढ़ा होगा एयरबस इसने टाटा के साथ मिलकर के भारत का पहला सी टू नाइन्टी फाइव विमान भी बनाया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखना। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि बिलियन इंप्रेशन का उद्घाटन ये कहां पे किया गया है, तो बताओ भैया कहां पे किया गया है? तो आंसर होगा रांची में। और झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन है, और उन्होंने इसका उद्घाटन किया बिलियन इंप्रेशन। और ये है क्या बिलियन इंप्रेशन? तो ये दो अंगूठों के निशान हैं, इसे किसने बनाया है? टाटा स्टील ने बनाया है। इस मूर्ति का उद्देश्य कला संस्कृति को बढ़ावा देना है और ये दो अंगूठों के फिंगरप्रिंट वाली ये जो मूर्ति है 11.5 मीटर या यूं कह दूं कि 37.7 फीट ये ऊंची है। तो ध्यान रखना, बिलियन इंप्रेशन इसका नाम दिया है रांची में। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि अभी किस देश ने दुनिया की पहली high speed carbon fibre train को बनाया है? बताओ भैया किसने बनाया है? तो इसका सही आंसर होगा चाइना। चाइना ने बनाया है। याद रखना, दुनिया की पहली हाई स्पीड कार्बन फाइबर से बनी हुई ट्रेन है। मतलब जो सामान्य जो स्टील से बनी हुई जो ट्रेन होती है उसकी तुलना में अगर बात करेंगे तो ये जो कार्बन फाइबर की ट्रेन है इसके क्या-क्या फायदे हैं? ये काफ़ी हल्की होगी, मजबूत भी होगी और कम ऊर्जा की खपत करेगी ये, मतलब एनर्जी कंजप्शन कम होगा, पॉल्यूशन इसमें कम होगा और नॉइज़ पॉल्यूशन भी इसमें कम होगा। ये सब इसके बेनिफिट है। इसकी जो मैक्सिमम स्पीड बताई गई है वो 87 मील प्रति घंटा है, या फिर इसे आप किलोमीटर प्रति घंटे में देखोगे तो 140 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी मैक्सिमम स्पीड बताई गई है। तो ध्यान रखना, दुनिया की पहली high speed carbon fibre train किसने बनाई है? चाइना ने बनाई है। आपसे पूछा जाए या आपको याद होगा, दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन को लॉन्च किया था जर्मनी ने, और दुनिया की पहली हाइड्रोजन से संचालित पहली ट्रेन भी जर्मनी ने ही लॉन्च की थी, लेकिन एशिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन को चाइना ने बनाया था, लॉन्च किया था। ये पॉइंट्स भी ध्यान में रखना। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं किस भारतीय रेसर ने अपने करियर की पहली फॉर्मूला टू रेस को जीत लिया है? तो बताओ भैया आंसर क्या होगा?
तो आंसर होगा कुश मेनी। भारतीय रेसर हैं ये कुश मेनी और अभी इन्होंने ही Hungary Grand Prix Formula two race को जीत लिया है। ये इनकी करियर की पहली फार्मूला टू रेस है, इनकी पहली है ये। लेकिन भारतीयों में बात करेंगे तो ये दूसरे भारतीय हैं ये रेस जीतने वाले। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि सकल पर्यावरण उत्पादन सूचकांक को लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो कौन सा बन गया है ये तो आप बताएंगे। तो इसका सही उत्तर होगा उत्तराखंड। तो किसकी बात कर रहे हैं, इंग्लिश में बोलोगे तो ग्रॉस एनवायरमेंट प्रोडक्शन इंडेक्स की, इसको लॉन्च करने वाला पहला राज्य ये उत्तराखंड बन गया है। और उत्तराखंड से याद आएगा यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान नागरिक संहिता विधेयक बिल को पारित करने वाला पहला राज्य भी उत्तराखंड ही है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कितने हैं, आप कहोगे सत्रह हैं। कब तक पूरे करने हैं? 2030 तक पूरे करने हैं। अभी जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स आया था उसमें भारत की रैंक 109 है, याद रखना, और टॉप पे उसमें फिनलैंड है। इसी तरह से हमारे नीति आयोग ने जो sustainable development goal India index को जारी किया, उसमें टॉप पे उत्तराखंड और केरल टॉप पे था, ये याद रखना। बाकी अगर आप में से कोई इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या crack exam चैनल पे आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको बता दूं ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है ना, सत्रह हैं 2030 तक पूरे करने, एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अगर आपको ये याद नहीं है, और याद रखना बड़ा मुश्किल है, कैसे याद रखोगे, तो मैंने इसके लिए ट्रिकी वीडियो बना दिया है। ट्रिक्स पे उस सारे पॉइंट्स को मैंने आपको याद करा दिया, तो एक बार वो वीडियो देखना है बस आपको, वो सारे नाम आपको याद हो जाएंगे, एग्जाम में एक नंबर आपका हो जाएगा। तो कहाँ मिलेगा वीडियो? सिंपल सा आप तो सर्च मारना यूट्यूब पे sustainable development goal tricks by crack exam, video आपके सामने प्रस्तुत हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं फिर। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि उपवन योजना और हेरिटेज ट्री अडॉप्शन योजना को किसने शुरू किया है? तो बताओ भैया किसने शुरू किया है? तो उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अब देखो ये जो उपवन योजना है, क्या है इसका उद्देश्य? तो इसमें इन्होंने कहा कि शहरों से लेकर गांवों तक, पार्कों से लेकर सड़कों तक, हर जगह पे ये वृक्षारोपण करेंगे, पेड़ लगाएंगे। वहीं हेरिटेज ट्री अडॉप्शन स्कीम नाम से समझ में आ रहा होगा, जो हेरिटेज ट्री है उनको अडॉप्ट करना है। अब हेरिटेज ट्री किसे बोला गया? इन्होंने कहा ऐसे पेड़ जिन्हें सौ साल या उससे ज़्यादा हो गए हैं तो उन्हें हम विरासत वृक्ष हेरिटेज ट्री घोषित करते हैं और उनके संरक्षण के लिए, इनको गोद लेने के लिए हमने ये योजना शुरू की है।
कि आप इनको गोद लो और इनका ध्यान रखो। आपको याद होगा कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश ने ही मित्र वन योजना, कौन सी भाई? मित्र वन योजना को शुरू किया था। लेकिन इससे कंफ्यूज मत होना, एक वन मित्र योजना ऑलरेडी चल रही है कहाँ पे? हरियाणा में। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, दोनों मैंने आपको बता दिया। तो अगला प्रश्न देखते हैं फिर। तो अगले प्रश्न में पूछें कि राष्ट्रीय ध्वज दिवस, नेशनल फ्लैग डे हमने कब मनाया? तो आंसर होगा, बताओ आंसर, मैं क्यों बताऊं? तो आंसर होगा इसका 22 जुलाई को। और 22 जुलाई को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि भारत के राष्ट्रीय ध्वज को 22 जुलाई 1997 को संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था, इसीलिए 22 जुलाई को। और हमारे नेशनल फ्लैग का डिजाइन किसने तैयार किया था? पिंगली वेंकैया ने, ये भी ध्यान में रखना। चलो फिर रेडी हो अगले प्रश्न के लिए। ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। क्या है प्रश्न? शिक्षा सप्ताह 2024 कब से कब तक मनाया गया? बताओ भैया, कब से कब तक मनाया गया? तो आंसर हो जाएगा 22 से लेके 28 जुलाई तक। तो हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 की चौथी वर्षगांठ मनाने के लिए ये 22 से लेके 28 जुलाई तक एजुकेशन वीक के रूप में हमने मनाया। अच्छा, ये जानते हो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो आपकी आई थी, आ, ये किसकी सिफारिश पे आई थी? कस्तूरी रंगन समिति, याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। तो इसमें पूछ रहे हैं कि वर्ल्ड पैराग्लाइडिंग चैंपियनशिप 2024 की मेजबानी ये कौन सा राज्य करेगा, कहाँ पे होंगे ये? बताओ भैया कहाँ पे होंगे ये? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में होंगे। यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? देखो 2024 में होने वाले वर्ल्ड पैराग्लाइडिंग चैंपियनशिप की, तो याद रखना ये भारत में होंगे। भारत में भी कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले के बीड बिलिंग में ये होंगे। कब से कब तक होंगे? तो 2 से लेके 9 नवंबर 2024 तक ये होंगे। इतना आप ध्यान में रखना। देखते हैं अब अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न पूछ रहा है कि 21वां बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास जिसका नाम है खान क्वेस्ट 2024, ये कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? तो बताओ कहाँ पे होगा? तो वैसे तो आंसर आपके सामने इधर लिखा हुआ है, मंगोलिया इसका आंसर होगा। कौन सी एक्सरसाइज है? खान क्वेस्ट है, मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, मतलब बहुत सारे देश हिस्सा लेते हैं, भारत भी हिस्सा लेता है। आयोजन कौन करता है? मंगोलिया। कहाँ पे होगा? मंगोलिया के कैपिटल उलान बटोर में। 21वां संस्करण है, यहाँ से यहाँ तक ये हुआ, बस इतना ही ध्यान रखना है। वैसे मंगोलिया के साथ हम अलग से एक एक्सरसाइज भी करते हैं जिसका नाम है नोमेडिक एलिफेंट एक्सरसाइज। इस साल किया हमने ये एक्सरसाइज और सोलहवां संस्करण था, आपको याद होगा। कहाँ पे किया? मेघालय में। मेघालय के उमरोई में इसका आयोजन किया था। अब कंट्री इन न्यूज़ आ गया मंगोलिया। चलो देखते हैं कहाँ पर है मंगोलिया। ये रहा मैप में मंगोलिया। कैपिटल उलन बतौर हो गई, करेंसी है तुगरिक और प्रेसिडेंट है उखनागिन खुरेलसुख। ध्यान रखना ये। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी किसे भारतीय लागत लेखाकार संस्थान का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? बताइए किसे नियुक्त किया गया है?
तो आंसर होगा विभूति भूषण नायक को। क्या बने हैं ये? भारतीय लागत लेखाकार संस्थान के अध्यक्ष। इंग्लिश में बोलोगे तो institute of cost accountants of India के प्रेसिडेंट ये बने हैं। ये जो है ये कॉरपोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करता है और आप कह सकते हो ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा और एशिया का सबसे बड़ा मैनेजमेंट अकाउंटिंग बॉडी है। इसका मुख्यालय आपको भारत में कहाँ मिलेगा? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में मिलेगा। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि राष्ट्रीय आयकर दिवस, नेशनल इनकम टैक्स डे ये आपने कब मनाया? तो बताओ ना आप कब मनाया? तो सही उत्तर होगा 24 जुलाई को ये मनाया गया नेशनल इनकम टैक्स डे। और 24 जुलाई को ही क्यों? मैंने बताया था 24 जुलाई 1860 को सर जेम्स विलियन ने देश में पहली बार आयकर व्यवस्था को लागू किया था, शुरुआत की थी इसीलिए। ये जो जेम्स विल्सन है ना, याद रखना बजट का जनक इन्हीं को कहा जाता है, पहली बार इन्होंने ही बजट पेश किया था। अच्छा, आगे बढ़े उससे पहले दो प्रश्न आपके लिए छोड़ करके जा रहा हूँ, होमवर्क प्रश्न रहेंगे ये आपके। एक तो आप बताओ मुझे कि CBDT, central board of direct tax के नए अध्यक्ष अभी बने थे, क्या नाम है? और उसी तरह से CBIC, central board of indirect taxes and customs के नए अध्यक्ष बने थे, उनका नाम क्या है? हिंट मैं आपको दे दूं क्या, दोनों के सरनेम में अग्रवाल आता है, फर्स्ट नेम बता दो, आपका काम हो जाएगा। चलो फिर अभी अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न अच्छा है, क्या है प्रश्न कि भारतीय नौसेना के स्टील्थ फ्रिगेट जिसका नाम है त्रिपुट, इसका निर्माण किस शिपयार्ड ने किया है? बताइए आंसर क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। अब देखो इसमें एक्चुअली में आपको क्या ध्यान रखना है, दो तीन पॉइंट आप ध्यान रख लो कि 2016 में भारत ने रशिया के साथ समझौता किया था कि इस तरह के चार स्टील्थ फ्रिगेट आप हमें बना करके दोगे, मतलब एक तरह का जहाज ही होता है, ये छोटे जहाज होते हैं। तो फिर रशिया ने कहा कि भैया दो जहाज़ तो हम बना करके देंगे आपको हमारे यहाँ पर ही, और उनके नाम होंगे, पहले का नाम होगा तुशिल, जो ये हमें सितंबर 2024 तक सौंप देंगे, और दूसरा जो होगा उसका नाम तमाल होगा, ये फरवरी 2025 तक बना करके दे देंगे। इसके अलावा इन्होंने कहा कि दो जहाज़ आप अपने देश में ही बनाओ, मतलब भारत में ही बनाओ। और फिर ये बनाने के लिए हमने गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के साथ समझौता किया। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड इन दो को बना रहा है, लेकिन टेक्नोलॉजी यहाँ पे रशिया की ही इस्तेमाल की जाएगी। और इन दो में से गोवा शिपयार्ड ने अभी एक बना दिया जिसका नाम त्रिपुट है, एक बनाना और बाकी है। बात समझ में आ गया, क्वेश्चन समझ में आ गया? तो ये प्रश्न है, ठीक चल रहा है। उम्मीद करूंगा अभी तक स्कोर आपका अच्छा आ रहा होगा। तो इसे और अच्छा करते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत वन क्षेत्र वृद्धि के मामले में विश्व में कौन से स्थान पर है? बताओ भैया, कौन से स्थान पर है भारत?
तो आंसर हो जाएगा तीसरे स्थान पर है। तो इस रिपोर्ट को जारी किसने किया? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने जारी किया है। रिपोर्ट का नाम है the state of the world forest report, विश्व के वनों की स्थिति नाम से ये रिपोर्ट आई है। और इसमें बताया गया कि 2010 से लेकर 2020 के बीच में भारत में हर साल दो लाख सड़सठ हजार, two lakh sixty six thousand hectare one क्षेत्र में वृद्धि देखी गई है। और वनों की वृद्धि के मामले में, वनों के क्षेत्रीय वृद्धि के मामले में चाइना इसमें पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पे ऑस्ट्रेलिया है और तीसरे स्थान पे भारत को रखा है। ये आप ध्यान में रख लो। बाकी रिपोर्ट को फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने जारी किया, तो इसके स्टैटिक देख लो। स्थापना होती है 16 अक्टूबर 1945 को, इसीलिए तो वर्ल्ड फूड डे हम 16 अक्टूबर को मनाते हैं। हेडक्वार्टर रोम इटली में हो गया, डायरेक्टर जनरल क्यू डोंग है। ठीक है, अभी अगला प्रश्न देखते हैं। क्या है अगला प्रश्न, इंपॉर्टेंट मार्क कर लो कि राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो बताओ भैया क्या कर दिया गया है? तो आंसर होगा गणतंत्र मंडप इसका नाम कर दिया गया है। देखो, एक तो दरबार हॉल का नाम गणतंत्र मंडप कर दिया और यहाँ पे एक अशोक हॉल है उसका भी नाम बदल दिया, नाम बदल के अशोक मंडप इसका नाम कर दिया है। बाकी अभी डिटेल में नहीं जाएंगे, ये दो पॉइंट आप याद कर लो। बाकी डिटेल में तो मैंने आपको क्या बताया कि डेली सीए वाली क्लास देख लो अगर किसी को डिटेल में जाना है तो। चलो फिर अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, टीबी मुक्त नगर पालिकाओं के लिए स्वास्थ्य नगरम परियोजना को किसने शुरू किया है, बताओ। तो इसका सही उत्तर होगा तेलंगाना ने। अभी तेलंगाना सरकार ने ही अभी टीबी मुक्त नगर पालिका बनाने के लिए ये प्रोजेक्ट स्वास्थ्य नगरम को लॉन्च किया है 3 सालों के लिए। कहाँ से लॉन्च किया? हैदराबाद की कैपिटल, सॉरी तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद से इसको लॉन्च किया है। आपको बताइए टीबी बैक्टीरिया जनित रोग है, कौन सा बैक्टीरिया? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। और इसके लिए जो वैक्सीन है वो बीसीजी का टीका होता है, फुल फॉर्म होती है बैसिलस कॉलमेट गुरीन। और आपको याद होगा इसके लिए हमने निश्चय पोर्टल भी लॉन्च किया था। वैसे वर्ल्ड टीबी डे हम 24 मार्च को मनाते हैं और ख़त्म करने का लक्ष्य 2025 है। और आपको याद होगा भी राष्ट्रीय टीबी उन्मूलन कार्यक्रम की प्रमुख सलाहकार बनाई गई थी कौन? डॉक्टर स्वामीनाथन, डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन। तो ध्यान रखना ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, फिनिश कंपनी, फिनलैंड की एक कंपनी है, मोबाइल कंपनी है, ह्यूमन मोबाइल डिवाइस उसका नाम है। अभी इसने किसे ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? ये भारतीय हैं इसलिए प्रश्न करा रहा हूं मैं आपको, बताओ आंसर बता दो फटाफट से। तो आंसर होगा सान्या मल्होत्रा को। और सान्या मल्होत्रा का नाम आपने और कहाँ पढ़ा था? जो न्यूयॉर्क फिल्म फेस्टिवल हुए थे वहां पे बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड इनको मिला था मिसेस फिल्म के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं फिर। तो अगला और बड़ा ही जानदार प्रश्न, एग्जाम में छपने वाला प्रश्न क्या है कि किस राज्य के मोइदाम को भारत का फोर्टी थर्ड नंबर का यूनेस्को विश्व विरासत स्थल बनाया गया है, सूची में शामिल किया गया, बताओ किस राज्य में है ये? तो सबको याद होना चाहिए, इसका उत्तर तो असम हो जाएगा। वैसे इसमें डिटेल में जाने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, जो काम की बात होगी वो आपको बताता हूँ। एक तो याद रख लो, अभी यूनेस्को विश्व धरोहर समिति का 46 नंबर का सत्र ये पहली बार हुआ है भारत में। भारत में भी कहाँ पे, नई दिल्ली में हुआ। और यहीं पे असम के मोइदाम, जो कि अहोम राजवंश की टीला दफन प्रणाली है, इसको यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। किस श्रेणी में? सांस्कृतिक श्रेणी में, कल्चरल कैटेगरी में। और इस तरह से इस सूची में शामिल होने वाला ये भारत का फोर्टी थर्ड नंबर का स्थल बन गया है। और आप यूं भी ध्यान रख सकते हो कि ये जो स्थल है ये असम का तो तीसरा है, या यूं कहूं कि पूर्वोत्तर भारत का ये तीसरा या यूं कहूं कि पूर्वोत्तर भारत का ये तीसरा स्थल है वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल होने वाला। तो फिर आप कहोगे इससे पहले दो कौन से थे? एक तो असम का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और एक मानस वन्यजीव अभ्यारण्य, जिन्हें प्राकृतिक श्रेणी में, नेचुरल कैटेगरी में शामिल किया गया था 1985 में। ठीक है, मोइदाम के बारे में भी जान लो। मोइदाम, जिसे आप आत्मा के लिए घर भी कहोगे, ये एक दफन स्थल है जो मूल रूप से ईंट पत्थर के खोखले तहखाने, जिनमें ताई अहोम के राजाओं और राजघरानों के सदस्यों के अवशेष होते थे, यहाँ पे दफनाए जाते थे। और इस तरह से अभी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में टोटल 43 हमारे स्थल हो चुके हैं। पहले कौन-कौन थे ये भी आप पूछ सकते हो कि पहली बार किसे किसे शामिल किया गया था। तो 1983 की बात है, महाराष्ट्र से दो थे, अजंता गुफा, एलोरा गुफा, और उत्तर प्रदेश से ताजमहल और आगरा का किला को सबसे पहले यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था भारत की तरफ से, ये ध्यान रख लो। देखो, यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल विरासत में तीन श्रेणियों में बांटा जाता है, सांस्कृतिक यानी कि कल्चरल, प्राकृतिक नेचुरल और मिश्रित यानी कि मिक्स्ड कैटेगरी में। तो मिक्स्ड कैटेगरी में भारत की तरफ से एकमात्र स्थल शामिल है, वो जरूर याद रखेंगे आप क्योंकि एकमात्र है। कौन सा? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान 2016 में शामिल किया गया था, ये सिक्किम का है मिश्रित श्रेणी में, और इस तरह से ये भारत का थर्टी फोर्थ नंबर का विश्व धरोहर स्थल बना था इसमें शामिल होने वाला। ठीक है, तो ये वही वाली बातें जो मैंने आपको बताई, ये स्टार्टिंग के चार थे भारत की तरफ से 1983 में, और ये लास्ट का 43 नंबर का भी 2024 में। राज्य मैंने आपको लिख दिया किस श्रेणी में है, कौन सा है, बाकी के भी आप देख सकते हो। तो वैसे मैंने आपको बोला था इसमें मैं आपको ज़्यादा जानकारी नहीं दूंगा, लेकिन देखो सारी इंपॉर्टेंट जानकारी थी तो सारे क्वेश्चन मैंने आपको डिटेल में बता दिया है।
क्या करूं, क्वेश्चन ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रहा ही नहीं जाता। चलो फिर अगला प्रश्न देखते हैं। अच्छा, यूनेस्को के स्टैटिक भी आगे, ये भी देख लो। Full form United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, स्थापना होती है 1945, हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस, और डायरेक्टर जनरल है ऑद्रे उजाले, ये फ्रांस से हैं। अभी क्या कह रहा है अगला प्रश्न? तो अगला प्रश्न पूछ रहा है कि 2034 में ओलंपिक और पैरालंपिक शीतकालीन खेलों की मेजबानी ये कौन सा देश करेगा? बताओ भैया, इंपॉर्टेंट प्रश्न मार्क करना इसको भी। तो इसका उत्तर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका में भी कहाँ पे? अमेरिका में एक यूटा राज्य है, उसके साल्ट लेक सिटी में होंगे ये। क्या होंगे, कब होंगे, ध्यान से सुनना। 2034 के जो विंटर ओलंपिक और पैरालंपिक हैं वो होंगे अमेरिका में, ये हमने बोला है। एक बार विंटर ओलंपिक्स में आपको रिवाइज करवा दूं कि 2022 में जो विंटर ओलंपिक हुए थे वो कहाँ पे हुए थे? वो चाइना में हुए थे। भाई चार-चार साल में होते हैं। तो अब ये अगले वाले 2026 में होंगे, वो कहाँ पे होंगे? इटली में होंगे। इटली के मिलान और कोर्टिनो नामक स्थान पे होंगे। फिर 2030 में होंगे। 2030 में कहाँ पे होंगे ये प्रश्न अभी आगे आने वाला है, अगर आपको पता है तो बता दो कहाँ पे होंगे। और ये अगले 4 साल यानी कि 2034 में जो होंगे वो अमेरिका में होंगे, ये हमने देख ही लिया। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की बात हमने कर ली थी वैसे, तो हेडक्वार्टर याद रख लेना लुजन स्विट्जरलैंड, और थॉमस बक इसके डायरेक्टर जनरल हैं। देखते हैं अगला प्रश्न क्या है अब। तो अगला प्रश्न पूछ रहा है विश्व मस्तिष्क दिवस, वर्ल्ड ब्रेन डे, ये कब मनाया गया? बताओ भैया कब मनाया गया? तो आंसर होगा 22 जुलाई को। और थीम याद रखना, मस्तिष्क स्वास्थ्य और रोकथाम इसकी थीम है। पहली बार इसको 2014 में मनाया गया था। दो तीन प्रश्न मैं आपको जरूर बताऊंगा, ये प्रश्न एग्जाम में पूछे गए थे इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं कि ब्रेन का सबसे बड़ा भाग क्या कहते हैं उसको? सेरिब्रम कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में प्रमस्तिष्क कहते हैं। उसी तरह से छोटा मस्तिष्क, जैसे आप लिटिल ब्रेन बोलते हो, ये किसे कहते हैं? अनुमस्तिष्क को, यानी कि सेरिबेलम को कहते हैं। और एक और प्रश्न मैंने आपसे पूछा था कि मानव मस्तिष्क के बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? Outer covering of human brain. तो हिंदी में बोलोगे आप दृढ़ तनिका और इंग्लिश में बोलोगे ड्यूरा मैटर। ये याद रखना भैया, ठीक है। अगला प्रश्न देखो फिर। अगला प्रश्न है, अभी किसने अपोफिस क्षुद्र ग्रह यानी कि एस्टेरॉइड का अध्ययन करने के लिए, स्टडी करने के लिए रामसेस मिशन को शुरू करने की घोषणा की है? तो बताओ किसने की है? तो उत्तर हो जाएगा यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। तो एक्चुअली में एक एस्टेरॉइड है, क्षुद्र ग्रह है, एपोफिस उसका नाम बताया गया है। इन्होंने कहा कि ये तो हमारी अर्थ है, इन्होंने कहा कि 2029 में ये जो एपोफिस एस्टेरॉइड है ये के बहुत पास से निकलेगा, ऐसे आएगा और ये ऐसे निकल के चल जाएगा। 2029 में के बहुत नज़दीक होगा। ये नज़दीक भी याद है कितना है? 32,000 किलोमीटर नज़दीक इन्होंने बोला है।
तो ये हमारे लिए अच्छा मौका होगा उसकी स्टडी करने के लिए, क्योंकि बहुत पास है हमारे, वरना स्टडी करनी है तो फिर बहुत दूर जाना पड़ेगा। और उसी के लिए अभी यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने ये रामसेस मिशन शुरू किया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एस्टेरॉयड से एक प्रश्न जरूर याद रख लो, कई बार एग्जाम में आता है कि जो एस्टेरॉयड बेल्ट है ये किन दो ग्रहों के बीच में होती है, तो ये होती है मंगल और बृहस्पति, यानी कि मार्स और जुपिटर के बीच में। और अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस, इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डे कब होता है, ये भी याद रख लो आप, 30 जून को होता है। और याद होगा अभी बंगलुरु के एक प्रोफेसर हैं जिनका नाम क्या है, जयंत मूर्ति इनका नाम है, और अभी इन्हीं के नाम पे एक क्षुद्र ग्रह का नाम रखा गया था। ये इतने पॉइंट ध्यान रख लो, ठीक है, याद रह जाएगा ना। अगला प्रश्न देखते हैं। बाकी यूरोपियन स्पेस एजेंसी की भी बात कर लो थोड़ी सी। स्थापना होती है 1975, हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है और डायरेक्टर जनरल जोसेफ है। ये इससे संबंधित कुछ पॉइंट्स मैंने आपको लिखाए थे Daily Current Affairs वाली क्लास में, अभी नहीं बता रहा हूँ, चाहो तो वीडियो को पॉज करके आप रीड कर लो। हम तो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहा है अभी फ्रांस की रोटेक्स चैलेंज इंटरनेशनल ट्रॉफी को जीतने वाली दुनिया की पहली महिला रेसर कौन बन गई है? दुनिया की पहली बनी है और ये एक भारतीय हैं, तो इंपॉर्टेंट मार्क कर लो इसे। चलो फिर पहले तो उत्तर आप ही को बताना है, रूल तो यही है। तो आंसर होगा इसका अतिका मीर। और ये अतिका मीर याद है मात्र 9 साल की है। कहाँ से हैं? जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से हैं। और अभी फ्रांस में आयोजित रोटेक्स चैलेंज इंटरनेशनल ट्रॉफी को जीतने वाली ये पहली महिला रेसर बन गई हैं। तो इनका नाम याद रखना। और मीर से एक और नाम मैंने आपको जानबूझ के यहाँ पे लिख दिया मिलता जुलता, बिल्किस मीर। क्या है इनका नाम, क्यों न्यूज़ में है? अभी 2024 में जो पेरिस ओलंपिक हुए उसमें जूरी सदस्य बनने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी थी। लिंडी कैमरून आप जानते ही हो, भारत में ब्रिटेन की पहली महिला हाई कमिश्नर ये बनी थी। और ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, देखो क्या है फिर। तो अगला प्रश्न है, पेरिस के ग्रेविन संग्रहालय के द्वारा कस्टमाइज्ड सोने के सिक्कों से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय अभिनेता कौन बन गए? तो आंसर होगा शाहरुख खान बन गए। कस्टमाइज्ड गोल्ड कॉइन मतलब ये ऐसा सोने का सिक्का है जिसमें किसी इंसान का चित्र बनाया गया है, कस्टमाइज्ड किया गया है। ऐसे सिक्के प्रचलन में नहीं होते, लेकिन स्पेशली इनके लिए ये बनाया गया है। तो कौन है वो? शाहरुख खान है वो। और ये जो ग्रेविन संग्रहालय कहाँ पर है? फ्रांस पेरिस में है, और इन्होंने ये सम्मान दिया इनको। शाहरुख खान से दो चार प्रश्न और बताऊंगा, current affairs के ही हैं ये सारे।
जैसे कि अभी लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में पार्डो अला कैरियर अवार्ड इनको मिला था, मुथूट ग्रुप के अभी ब्रांड एम्बेसडर बने थे। पिछले साल जो आईसीसी वर्ल्ड कप हुआ था जिसमें ऑस्ट्रेलिया विजेता रहा भारत को हरा के, उसमें ब्रांड एम्बेसडर ये बने थे। और इसी साल के स्टार्टिंग में हमने देखा दादा साहब फाल्के अवार्ड 2024 में जो सत्रहवां एडिशन था सेवेंटी नंबर का, उसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड शाहरुख खान को मिला था उनकी मूवी जवान के लिए। तो ये ध्यान में रखना। देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है फिर। तो अगला प्रश्न पूछ रहा है, अभी भारत का पांचसौवां सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम है अपना रेडियो 90.0 एफएम का उद्घाटन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा, आंसर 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 तो आपको बताना है, कभी कभी भूल जाता हूं मैं, बताओ फिर। तो आंसर इसका आइजोल होगा। आइजोल ये किसकी कैपिटल है? मिजोरम की कैपिटल है। और हमारे जो रेल मंत्री और सूचना प्रसारण मंत्री हैं कौन? अश्विनी वैष्णव, उन्होंने ही इसका उद्घाटन किया है। और रेडियो से दो चार प्रश्न मैंने आपको बताए थे, जैसे कि कुवैत में पहली बार हिंदी रेडियो प्रसारण शुरू हुआ था, नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे अभी तेईस जुलाई को मनाया और वर्ल्ड रेडियो डे तेरह फरवरी को होता है, ये भी ध्यान रख लेना। चले फिर अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे? ये यहाँ पे तो मिजोरम आ गया, ये रहा मिजोरम यहाँ पे होता है। कैपिटल आइजोल हो गई, मुख्यमंत्री लाल दुहोमा है और गवर्नर है हरिबाबू कंबमपति। तो अगला प्रश्न पूछ रहा है कि 2030 में शीतकालीन ओलंपिक यानी कि विंटर ओलंपिक ये कहाँ पे होंगे 2030 के? मैंने बोला था ना आगे बताऊंगा, तो बताओ फिर कहाँ पे होंगे? तो ये होंगे फ्रांस में। अभी जो समर ओलंपिक हो रहे हैं 2024 वाले, थर्टी थर्ड नंबर का एडिशन है, वो कहाँ पे हो रहे हैं? पेरिस फ्रांस में हो रहे हैं। और पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है? सीन नदी के किनारे स्थित है। फ्रांस की स्टैटिक भी देख लेते हैं एक बार। फ्रांस की कैपिटल पेरिस है, करेंसी यूरो है और प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन अभी हमारे रिपब्लिक डे पे चीफ गेस्ट रहे थे ये। प्रधानमंत्री गैब्रियल एटल है, यहाँ के सबसे युवा प्रधानमंत्री और पहले गे प्रधानमंत्री हैं ये, तो ध्यान रखना ये। देखते हैं अगला प्रश्न क्या है फिर हमारे लिए। तो अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में फिर से किसे चुना गया है? बताओ भैया, बड़ा आसान है। अभी हमने बैठ के कराई क्या, इन्हीं के बच्चों की शादी देखी है, हमारे पैसों से इन्होंने अपनी शादी रचवाई है बच्चों की, और शादी में पैसे कम पड़ गए तो रिचार्ज के प्लान बढ़ा दिए भाई साहब ने। तो उत्तर होगा नीता अंबानी। बाकी ये सब मैं आपको बता चुका हूं कई बार। अभी अगला प्रश्न देखते हैं फिर क्या है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र राहत और कार्य एजेंसी यानी कि United Nation Relief and Work Agencies को आतंकी संगठन घोषित करने वाले बिल को अभी किसने मंजूरी दे दी है? बताओ किसने दे दी है?
तो आंसर होगा इसराइल ने। क्यों दिया था ये मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ, अभी पूरा सब कुछ मुझे रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल से। स्टैटिक ज़रूर देख लेते हैं इसके। फुल फॉर्म हमने कहा United Nation Relief and Work Agency, स्थापना होती है इसकी 1949 में, हेडक्वार्टर अमान जॉर्डन में है। और इसराइल के अगर हम देखें कि इसके, इसके स्टैटिक क्या होते हैं तो कैपिटल जेरूसलम हो गई, करेंसी है Israeli new shekel, president Isaac Herzog हो गए, प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू। देखते हैं फिर अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लो इंपॉर्टेंट क्या है। सिडबी के नए सीएमडी कौन बन गए हैं? पहले आप बताओ कौन बन गए। तो आंसर हो जाएगा मनोज मित्तल बन गए। पहले सिडबी की फुल फॉर्म देखते हैं। Small Industries Development Bank of India होती है, स्थापना होती है 2 अप्रैल 1990, हेडक्वार्टर लखनऊ, सीएमडी मनोज मित्तल हो गए हैं। ऑप्शन में देख लें एक बार, केवी सुब्रमण्यम ये भी फेडरल बैंक के सीएमडी हमने पीछे ही पढ़ा, और रॉबर्ट जे रवि ये बीएसएनएल के सीएमडी बने थे। और सुजाता सोनिक की बात करें तो ये महाराष्ट्र की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी। देखो ऑप्शन हम रिवाइज करते हैं तो कई बार बहुत सारे नाम बार बार आपको रिपीट होंगे, तो आप देखोगे इस वीडियो को ख़त्म करते ही बहुत सारे नाम तो आपको यहीं पे याद हो गए हैं। एक बार वीडियो देखने से ही आपको बहुत सारी चीज़ें याद हो चुकी है, मैंने इतनी बार आपको रिवाइज करवा दिया है, तो इसीलिए मैं आपको ऑप्शन रिवाइज करवा देता हूँ, ठीक है। तो अच्छा प्रश्न है ये। अगला प्रश्न देखते हैं, देखो क्या है। अगला प्रश्न पूछ रहे हैं कि अभी विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है, बताओ किसे चुना गया है। तो आंसर होगा चंद्रयान 3 मिशन को। चंद्रयान 3 से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं एक बार फिर मैं आपको रिवाइज कराऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो 3 अवार्ड है ये भी इसरो को मिले थे चंद्रयान 3 मिशन के लिए ही। John L Jack Swigert junior award याद रखना, लीफ एरिक्सन लूनर प्राइज और एविएशन वीक लॉरिएट अवार्ड, ये ज़रूर ध्यान रखना। और इसको अभी ये एक और अवार्ड मिल गया, वर्ल्ड स्पेस अवार्ड। अगला प्रश्न है कि इस साल 2024 में क्वाड देशों की बैठक ये कहाँ पे होगी, कौन मेजबानी करेगा, कौन होस्ट कर रहा है? तो भारत कर रहा है। भारत में होगी क्वाड देशों की बैठक, ये याद रखना। क्वाड में 4 देश आते हैं, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका। और क्वाड देशों के लिए एक बीच में एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम क्या है, मालाबार एक्सरसाइज होती है। पिछले साल 2023 में जो क्वाड समिट हुआ था ये जापान के हिरोशिमा में हुआ था, ये भी याद रखना। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किसे 2024 के लिए एशियाई आपदा तैयारी केंद्र का अध्यक्ष बनाया गया है, तो बताओ फिर उत्तर क्या होगा इसका।
तो इसका उत्तर होगा भारत 2024 के लिए। इतना ही आप ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं फिर। तो अगला प्रश्न है, अभी संशोधित मॉडल कौशल ऋण योजना के तहत कितने लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा? तो बताओ आंसर क्या होगा? आंसर होगा साढ़े सात लाख रुपए। तो मैं आपको बता दूं, ये जो योजना है ना, वैसे तो इसकी शुरुआत 2014 में हुई थी। Skill development and ministry of entrepreneurship ने इसकी शुरुआत की थी। इसमें स्किल डेवलपमेंट के लिए कोर्सेज के लिए लोन दिया जाता है, लेकिन पहले डेढ़ लाख रुपए लोन दिया जाता था, लेकिन अब इसमें संशोधन कर दिया गया और अब इसमें साढ़े सात लाख रुपए दिए जाते हैं। ये ध्यान रखना है आपको। अभी बजट में भी निर्मला सीतारमन जी ने इसकी घोषणा की थी कि मॉडल कृषि, मॉडल कौशल कृषि योजना को संशोधित करके वापस से शुरू किया जाए, और शुरू कर दिया है। हमारे कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं जयंत चौधरी ने इसको शुरू कर दिया है। ठीक है, फिर अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। तो अगला प्रश्न पूछ रहा है कि भारत की पहली एकीकृत कृषि निर्यात सुविधा ये कहाँ पे स्थापित करने की घोषणा हुई है? तो क्या होगा इसका उत्तर बताइए। तो इसका उत्तर होगा जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, जो कि आपको मिलेगा मुंबई में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं फिर। तो अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं कि भुगतान एप्लीकेशन है एम डी जी नेक्स्ट इसका नाम है, और ए आई संचालित V M R, V M R मतलब हो गया वर्चुअल रिलेशनशिप मैनेजर, इसको किसने लॉन्च किया? तो बताओ किसने लॉन्च किया? तो आंसर हो जाएगा बैंक ऑफ बड़ौदा। तो ये एक पेमेंट एप्लीकेशन है और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित एक वर्चुअल रिलेशनशिप मैनेजर है। यहाँ पे आप चैटबॉट के जरिए बैंक से रिलेटेड जो भी सर्विसेज बैंक देता है वो सब जान सकते हैं। देखो बैंक ऑफ बड़ौदा की बात कर लें, स्थापना होती है 1908 में, हेडक्वार्टर बड़ोदरा गुजरात में हो गई और एमडी सीईओ देवदत्त चंद है। टैगलाइन होती है इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। ठीक है, याद रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं फिर। अगला प्रश्न है कि अभी चर्चा में रहा एप्सिलॉन इंडी ऐप का संबंध किससे है, क्या है ये? तो ये एक्सोप्लेनेट है। क्या होता है एक्सोप्लेनेट? हमारे सौरमंडल के बाहर अगर कोई ग्रह है तो उसे एक्सोप्लेनेट कहते हैं। और अभी इसकी खोज नासा ने की है। नासा का जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है उसने इसकी खोज की है। ये पृथ्वी से 12 प्रकाश वर्ष लाइट ईयर दूरी पर स्थित है। लाइट ईयर याद रखना, ये दूरी की एक इकाई है। वैसे दूरी की सबसे बड़ी इकाई यूनिट ये पारसेक होती है। और आप कह सकते हो रिलेशन अगर दोनों में देखोगे तो एक पारसेक में 3.26 लाइट ईयर होते हैं। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं फिर, अगला क्या है प्रश्न? अगला प्रश्न है कारगिल विजय दिवस ये कब मनाया गया? बताओ।
तो आंसर होगा 26 जुलाई को। तो आप कह सकते हो 26 जुलाई 1999 को कारगिल युद्ध के दौरान पाकिस्तान को हमने दौड़ा दौड़ा करके मारा था, उसको हराया था। तो उसी जीत के सम्मान में हर साल हम 26 जुलाई को कारगिल दिवस के रूप में मनाते हैं और इस बार ये इसकी 25वीं वर्षगांठ है। देखो यहाँ से तीन प्रश्न करवा दिए थे, तीन पॉइंट मैंने आपको प्रश्न की फॉर्म में करवा दिए थे। याद रखना क्या है, एक बार बता दूं आपको कि कारगिल से पाकिस्तानी सेना को खड़ा नहीं, खदेड़ने, क्या लिख रहा हूं मैं, खदेड़ने के लिए भारतीय सेना के द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम क्या है? तो आंसर होगा ऑपरेशन विजय। और यहीं पे इंडियन एयरफोर्स ने पाकिस्तानी घुसपैठियों के कब्जे वाली चौकियों पर बमबारी करने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया था? ऑपरेशन सफ़ेद सागर। और कारगिल युद्ध के बाद भारत सरकार के द्वारा गठित कारगिल समीक्षा समिति के अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? के सुब्रमण्यम। तो ये तीनों मैंने आपको प्रश्न की फॉर्म में करा दिया, तो ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि भारत और किस देश के बीच सांस्कृतिक परिसंपत्तियों को लौटाने और संरक्षण के लिए पहली द्विपक्षीय समझौता ये किन के बीच हुआ? भारत और किस देश के बीच में हुआ बताओ। और हाँ, एक बार फिर मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अभी भी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना मेरे दोस्त, मेरे भाई। बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो तैयार कर रहा हूँ और इसी उम्मीद के साथ कि सेशन आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि इस तरह की हमारी नई पहल है। बस यही उम्मीद करूँगा आपको अच्छा लगेगा सेशन, आपको इससे बेनिफिट होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना ताकि मुझे भी थोड़ी सी खुशी मिल जाए। आपको सिर्फ वीडियो को एक क्लिक करना है, एक सेकंड आपके लगेंगे, मेरा पूरा दिन भर लगा है। इसी उम्मीद में कि आपको थोड़ा बेनिफिट हो, आपको अच्छा लगे। तो आप इसे लाइक करके दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना। तो इसका उत्तर आपने कर दिया होगा, इसका आंसर होगा अमेरिका। तो ये थी आज की आपकी क्लास, जिसमें हमने 22 जुलाई से लेके 28 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर कर लिए हैं। हो सकता है वीडियो थोड़ा लेंदी बन गया हो, लेकिन मेरी कोशिश थी पहले मैं आपका टेस्ट लूँ। मैंने 10 से 15 सेकंड हर क्वेश्चन में, 15 नहीं सॉरी, मैंने आपको 7-8 सेकंड हर क्वेश्चन में दिए, 8 सेकंड मान लो, 7-8 सेकंड हर क्वेश्चन में आपको दिए हैं ताकि आप क्वेश्चन का आंसर लगा पाओ। अब मुझे आप स्कोर ज़रूर बताना, आपका क्या स्कोर रहा। देखो आप स्कोर बताओगे मुझे लगेगा कि हाँ वास्तव में मैं जो आपको समय दे रहा हूँ हर स्टूडेंट अपना टेस्ट ज़रूर लगा रहे हैं, वरना मेरा ये समय देना बेकार जाएगा। मुझे लगना तो चाहिए, पता कैसे लगेगा, आप कमेंट करोगे जभी। बाकी आंसर बताने के बाद जो भी वहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं वो मैंने आपको सारे बताने की कोशिश की है। अब इतना आप मुझे ज़रूर बता देना कि मैं क्या ज़्यादा एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अगर ज़्यादा एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो मैं अगली बार से इसको कम कर दूंगा। क्या आपको ये तरीका पसंद आया, क्या अब इसे हम कंटिन्यू कर सकते हैं? तो मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का, बड़ी बेसब्री से इंतज़ार रहेगा, क्योंकि आगे के वीडियोस आपके कमेंट्स पे ही निर्भर करेंगे। ठीक है, फिर चलते हैं। Thank you, bye bye.